नमस्कार दोस्तों, welcome to StudyIQ। दोस्तों आज की अपनी इस वीडियो में हम बात करेंगे एक बहुत ही इंपॉर्टेंट और landmark judgment, that is S R Bommai versus Union of India. 1994 का ये केस बात करता है आर्टिकल 356 के बारे में, जो कि है Presidents Rule. दोस्तों इस जजमेंट के आने से पहले हमें देखने को मिलता है कि Presidents Rule बहुत ही फ्रीक्वेंटली लगा दिया जाता था। इनफैक्ट हर बार सरकारों पर यह आरोप लगता था कि पॉलिटिकल वेंडेटा पूरा करने के लिए Presidents Rule लगा दिया जाता है। इसका अंदाजा आप इस बात से भी लगा सकते हैं कि 1951 से लेकर 1990 के बीच में लगभग 83 टाइम्स Presidents Rule लगाया गया। बीच में सिचुएशन ये थी कि साल में तीन बार की एवरेज आ रही थी Presidents Rule की। ऐसे में इस जजमेंट के आने के बाद सेंट्रल गवर्नमेंट पर काफ़ी ज़्यादा नकेल हमें देखने को मिली, because इस जजमेंट में ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट ने काफ़ी सारी चीज़ों को क्लैरिफाई किया और काफ़ी ज़्यादा उसके बाद चीज़ें बदली भी हैं। बट इसका मतलब ये नहीं है कि प्रेसिडेंट रूल लगना बंद हो गया है। हमें 1994 की इस जजमेंट के बाद भी देखने को मिलता है कि कई सारी स्टेट्स में प्रेसिडेंट रूल लगाया जा चुका है। आज की अपनी इस वीडियो में हम बात करेंगे आर्टिकल 355, 356 और इस जजमेंट के बारे में। So welcome to StudyIQ। And आप सबके लिए एक बहुत ही अच्छी खबर वो ये कि अगर आप Judiciary एस्पिरेंट हैं या फिर किसी भी लॉ कॉलेज एंट्रेंस के लिए आप तैयारी कर रहे हैं या फिर किसी अन्य लीगल एग्जाम जैसे कि एपीओ आदि के लिए आप तैयारी कर रहे हैं, तो StudyIQ का डेडिकेटेड चैनल आपके लिए आ चुका है। आप इसका लाभ उठा सकते हैं, इसे Subscribe ज़रूर करें। साथ ही में अगर आप मेरी वीडियोस की पीपीटीज डाउनलोड करना चाहें तो टेलीग्राम के इस चैनल को आप ज्वाइन कर सकते हैं। चलिए अब बैकग्राउंड जान लेते हैं इस पूरी जजमेंट का। दरअसल मिस्टर S.R. Bommai जो हैं वो चीफ मिनिस्टर थे कर्नाटका के फ्रॉम अगस्त 1988 टू अप्रैल 1989। उनकी गवर्नमेंट यहाँ पर है जो है वहाँ पर कंफ्यूजन होती है, कुछ लोगों ने उनकी गवर्नमेंट से सपोर्ट वापस ले लिया और उसके बाद हमें देखने को मिलता है कि 21 अप्रैल 1989 को इनकी गवर्नमेंट यहाँ पर गिर जाती है, इनकी गवर्नमेंट लूज कर जाती है मेजोरिटी और उसके बाद Presidents Rule लगा दिया जाता है। ये गवर्नर के पास जाते हैं कि भाई मेरे पास जो आपके पास जो एमएलएस का लेटर आया था, जो मेरे से मेजोरिटी वापस ले रहे थे, उनमें से कुछ मेरे साथ वापस आ गए हैं और अब मेरे पास पूरी मेजोरिटी है, मुझे हाउस में कॉन्फिडेंस वोट का अधिकार होना चाहिए, मुझे वहाँ पे अपना कॉन्फिडेंस जो है प्रूव करने का मौका दिया जाना चाहिए। बट ऐसा नहीं किया गया। गवर्नर ने प्रेसिडेंट को रिकमेंडेशन दी और उसके बाद हमें देखने को मिलता है कि president rule under article 356 impose कर दिया गया। So he was denied the opportunity to prove his majority in the house. उन्होंने हाई कोर्ट के पास भी अपील की, बट वहां से भी इनके फेवर में नतीजा नहीं आया। अल्टीमेटली इन्हें ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट के पास अपील करनी पड़ी और ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट ने इस केस में मार्च 1994 में जजमेंट दी। एक नाइन बेंच जज, जो नाइन जजेस का बेंच था, कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच था, उसने यहाँ पर जो है अपनी फाइनल जजमेंट दी और बाद में जाकर हमें देखने को मिलता है कि ये एक लैंडमार्क जजमेंट साबित होती है।
उसी टाइम जब ये सारा केस चल रहा था, यानी कि हम बात कर रहे हैं 1988 से 89 की, उसी समय हमें देखने को मिलता है कि कर्नाटका के अलावा भी और कई सारी स्टेट्स में Presidents रूल लगाया गया था। उसमें हमें नागालैंड देखने को मिलता है 1988 में, 1991 में मेघालय, फिर Madhya Pradesh, Rajasthan, हिमाचल, ये सब दिसंबर 1992 में जब बाबरी मस्जिद डेमोलिशन केस हुआ था उसके बाद इन स्टेट्स में भी लगाया गया था। इन स्टेट्स में जहां पे Presidents रूल लगाया गया था वहां पर मैं आपको बता दूं कि सेंट्रल गवर्नमेंट से जो सेंट्रल गवर्नमेंट में जो पार्टी रूल कर रही थी उससे ऑपोजिट जो पार्टीज हैं वो इन स्टेट्स में रूल कर रही थी, और ये भी एक वजह बनी जहां पर सुप्रीम कोर्ट ने कुछ अपनी बातें जजमेंट में कही। चलिए सबसे पहले अब बात करते हैं आर्टिकल 355 की। ये 356 को समझने से पहले आर्टिकल 355 का समझना बहुत जरूरी हो जाता है। आर्टिकल 355 कहता है that the duty of the union to protect the states against the external aggression and internal disturbance. इसमें कहा गया है that the union has to protect every state against external aggression and internal disturbance and to ensure, ये वाली बात जो है यहाँ पर जरूरी है, ये वाली इंपॉर्टेंट लाइन है, क्या कहता है, and to ensure that the government of every state is carried on in accordance with the provisions of this constitution. यानी कि केंद्र सरकार को ये जिम्मेवारी दी गई है आर्टिकल 355 के तहत कि उन्हें ये इंश्योर करना है कि हर स्टेट की गवर्नमेंट कॉन्स्टिट्यूशन के प्रोविजंस के अकॉर्डिंग ही एक्ट करे, और साथ ही में कहा गया कि आप ही को यानी कि सेंट्रल गवर्नमेंट को प्रोटेक्ट करना है हर स्टेट को इंटरनल डिस्टर्बेंस और एक्सटर्नल अग्रेशन से भी। अब आर्टिकल 356 की बात करते हैं। आर्टिकल 356 बात करता है provisions in case of failure of constitutional machinery in state. अगर कॉन्स्टिट्यूशनल मशीनरी का ब्रेकडाउन होता है, फेलियर होता है स्टेट में, यानी कि स्टेट कॉन्स्टिट्यूशन के हिसाब से काम नहीं कर सकती है या करती है, तो ऐसे में सेंट्रल गवर्नमेंट के पास क्या ऑप्शन है वो आर्टिकल 356 में बताया गया है। क्या कहा गया चलिए देखते हैं। कहते हैं जी if the president on the receipt of report from governor और अदरवाइज, अगर प्रेसिडेंट संतुष्ट हो, कैसे, गवर्नर से रिपोर्ट मिलने के बाद या फिर अदरवाइज ऑल्सो बिना रिपोर्ट मिले भी, is satisfied that the situation has arisen in which the government of the state cannot be carried in accordance with the provisions of this constitution, the president may by proclamation. यानी कि अगर प्रेसिडेंट ये संतुष्ट हो गए, चाहे गवर्नमेंट गवर्नर की रिपोर्ट से या फिर अदरवाइज, वो संतुष्ट हो जाते हैं कि जो स्टेट है उसमें सरकार कॉन्स्टिट्यूशन की प्रोविजंस के हिसाब से नहीं चलाई जा सकती है, तो प्रेसिडेंट के पास ये ऑप्शन है। कहते हैं द प्रेसिडेंट मे, यहां पर ऑप्शन है, यहां पे शेल शब्द नहीं है, क्या है, may. President may proclaim by proclamation a assume to himself all or any of the functions of the government of state and all or any of the powers vested in or exercisable by the governor or any authority of the state. यानी कि प्रेसिडेंट को ये पावर दी गई है कि वो सारी जो सरकार है, जो वहां की गवर्नमेंट है, उसकी सारी जो जो पावर्स हैं वो अपने आप में ले सकते हैं, या कुछ पावर्स को अपने आप हाथ में ले सकते हैं, या फिर गवर्नर की भी जो पावर्स हैं वो अपने हाथ में ले सकते हैं। दूसरा यहां पर यह कहा गया that declare that the power of the legislature of the state shall be exercisable by or under the authority of the power parliament. अब देखिए यहां पर जो सब क्लॉज वन है उसमें क्या कहा गया, जो ए है इसमें क्या कहा गया कि गवर्नर सॉरी प्रेसिडेंट जो है वो अपने हाथ में एग्जीक्यूटिव की पावर ले सकते हैं, यानी कि कार्यपालिका की जो पावर है वो प्रेसिडेंट अपने हाथ में ले सकते हैं। और यहां पर कहा गया कि जो लेजिस्लेचर है, यानी कि जो वहां की विधानसभा है, उस स्टेट की विधानसभा की जो पावर है वो किसको दे सकते हैं, यहां पर पार्लियामेंट के हाथ में दे सकते हैं। सो ये दो चीजें यहां पर कही गई हैं, यानी कि जो गवर्नर हैं उनको यहां पर उनकी रिपोर्ट के बेसिस पर या उनकी रिपोर्ट के बिना भी अगर प्रेसिडेंट ये सेटिस्फाई हो जाते हैं कि स्टेट कॉन्स्टिट्यूशन के दायरे में नहीं चल रही है, कॉन्स्टिट्यूशन के हिसाब से नहीं चल रही है, तो प्रेसिडेंट के पास ये दो ऑप्शंस तो हैं ही। इसके अलावा भी अगर वो यहां पर कोई और एक्शन लेना चाहें, कहता है जी make such incidental incidental or consequential provision as appear to the president to be necessary or desirable. So यहां पर और भी अगर इसी से जुड़ा हुआ कोई एक्शन लेना चाहें तो प्रेसिडेंट के पास ये पावर आर्टिकल 356 में दे दी गई है। अब ये आर्टिकल 356 का क्लॉज वन हमने पढ़ा, क्लॉज टू क्या कहता है चलिए देखते हैं। कहता है जी एनी सच प्रोक्लेमेशन, यानी कि जो प्रेसिडेंट ने यहां पर कोई भी प्रोक्लेमेशन यहां पर ऑर्डर्स जा, जारी किए, मे बी रिवोक्ड और varied by a subsequent proclamation, यानी कि अभी एक प्रोक्लेमेशन प्रेसिडेंट ने आर्टिकल 356 के तहत जारी की, दूसरी प्रोक्लेमेशन जारी करके पहले वाली प्रोक्लेमेशन को रिवोक भी किया जा सकता है, यानी कि पहले वाले ऑर्डर्स को रिवोक भी किया जा सकता है या उनमें बदलाव भी लाया जा सकता है। तीसरा यहां पे क्लॉज क्या कहता है, that every proclamation under this article shall be laid before each house of the parliament and shall. अब यहां पर जो शब्द है ना वो है शैल। कहता है जी ये हर जो भी ये प्रोक्लेमेशन होगी वो कहां पर ले डाउन की जाएगी, दोनों हाउसेज ऑफ पार्लियामेंट के सामने, and shall except where it is the proclamation revoking the previous proclamation cease to operate at expiration of two months unless before the expiration of that period it has been approved by the resolution of both the houses of parliament. यहाँ पे क्या बात कही गई, इसको स्पष्ट और सीधी बात में समझते हैं। यहाँ कहा गया कि प्रेसिडेंट जो है अगर उन्हें रिपोर्ट मिली कि भाई स्टेट कॉन्स्टिट्यूशन के हिसाब से नहीं चल रही है, वो एक प्रोक्लेमेशन यहाँ पे जारी करेंगे और उस प्रोक्लेमेशन के हिसाब से वो जो गवर्नमेंट की पावर्स हैं वो अपने, जो स्टेट गवर्नमेंट की पावर्स हैं वो अपने हाथ में ले लेंगे।
और अगर वो चाहेंगे तो वो जो लेजिस्लेचर है उसकी भी जो पावर्स हैं वो पार्लियामेंट को दे देंगे। अब ये जो प्रोक्लेमेशन होगी, ये प्रोक्लेमेशन जाएगी किसके पास? Within two months of issuing this proclamation, ये प्रोक्लेमेशन को आपको पार्लियामेंट के दोनों सदन यानी कि लोकसभा और राज्यसभा के सामने पेश करना है और वहां पर इन्हें जो है रेजोल्यूशन के द्वारा पास किया जाना है। अगर ये प्रोक्लेमेशन दो महीने के अंदर अंदर वहां पर पास नहीं होती है तो ये प्रोक्लेमेशन अपने आप खत्म हो जाएगी। फिर यहां पर कहा गया a proclamation so approved shall unless revoked cease to operate on the expiration of period of six months. So यहां पर मैक्सिमम यहां पर जो है प्रोक्लेमेशन सिक्स मंथ्स के लिए जारी की जाएगी अगर उसे फर्दर एक्सटेंड नहीं किया जाता है। तो एक बार में प्रोक्लेमेशन ऑफ जो Presidents Rule है वो छह महीने की है। ये सारा है आर्टिकल 356। इस आर्टिकल के बारे में जब लाया भी गया था तो इसके बारे में डिबेट चल रही थी। डॉक्टर अंबेडकर ने उस समय कहा था, डॉक्टर अंबेडकर ने बहुत बढ़िया बात कही थी, उनका ये सपना कह सकते हैं या उनकी ये उम्मीद थी कि भाई ये जो आर्टिकल 356 है ना, it will be like a dead letter. वो कहते the occasion for evoking these powers under the relevant article would be a very rare and that they would be remain a dead letter. उनका ऐसा मानना था कि भाई ये जो है ना डेड लेटर, यानी कि इसका इस्तेमाल रेयरली कभी किया जाएगा। अनफॉर्चुनेटली 1950 के बाद जैसे ही यहाँ पर हमारी जो इंडियन गवर्नमेंट्स आती हैं, तभी से 1951 से ही हमें देखने को मिलता है कि ये कहानी शुरू हो जाती है। इनफैक्ट पहले 10-15 साल में ही हमें यहाँ पर कई सारे ऐसे इंसिडेंट्स देखने को मिलते हैं जहाँ पर you know बहुत सारी बार ये जो प्रोक्लेमेशन है उसे जारी किया गया। जैसे कि हमने अभी बात की कि 1950 से लेकर 1990 आते आते तक 83 टाइम्स एंड उसके बाद भी 1990 के बाद भी काफ़ी बार इसे लाया जा चुका है। सो, वो जो बात डॉक्टर अंबेडकर ने कही थी वो तो खैर यहाँ पर हमें पूरी होती नहीं दिखाई दी अनफॉर्चुनेटली। एंड इस बात का जिक्र ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट ने इस जजमेंट में भी किया, यानी कि s.r. Bommai की ये जो जजमेंट थी उसमें भी किया। खैर अब बात करते हैं इस जजमेंट की। जब ये जजमेंट आई उस समय ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट के सामने मुख्य रूप से तीन इश्यूज थे जिस पे उन्हें डिसाइड करना था। पहली बात तो ये कि ये जो प्रोक्लेमेशन, जो s.r. Bommai के केस में ये जो प्रोक्लेमेशन है, क्या ये उचित थी, या that is whether the president rule proclaimed under article 356 is justified. दूसरी बात ये कि whether the president enjoys unrestricted power to proclaim emergency under article 356 clause 1, कि क्या प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया के पास ये अनरिस्ट्रिक्टेड अनफेटर्ड पावर है कि वो कब मर्जी चाहें वो प्रेसिडेंट रूल लागू कर दें। और तीसरी बात ये कि क्या प्रेसिडेंट रूल जो है वो जुडिशियल रिव्यू के दायरे में आता है।
अब यहां पर कुछ चीजें हमें समझने की जरूरत है। पहली बात तो ये कि यहां पर आप देखेंगे कि ये एक बहुत ही बड़ा मुद्दा बना था कि प्रेसिडेंट इज सेटिस्फाइड, यहां पर जो ये शब्द लिखा हुआ है is satisfied that the situation has arisen. अब ये सेटिस्फाइड का क्या मतलब है, इसकी क्या इंटरप्रिटेशन है? क्या ये प्रेसिडेंट की पर्सनल सेटिस्फेक्शन है या उनके पास डिस्क्रिशनरी पावर है? इसके ऊपर सबसे पहले यहां पर चर्चा की जाती है। चलिए इस पे क्या बात कही गई वो देख लेते हैं। सबसे पहले तो यहां पर ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि भाई देखो, प्रेसिडेंट की ये जो पावर है that is article 356 clause 1 के तहत ये जुडिशियल रिव्यू के दायरे में आती है। अब यहां पर दो आर्टिकल्स का और जिक्र हुआ, एक आर्टिकल जो मेन रूप से यहां पे जिक्र हुआ उसको हम देखते हैं। सबसे पहले यहां पे ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि भाई ये it is subject to judicial review. दूसरी बात यहां पर जो कंटेंशन सरकार की तरफ से थी वो ये कि भाई देखो, प्रेसिडेंट अपने आप से तो प्रोक्लेमेशन लगाते नहीं है, यानी कि प्रेसिडेंट जो है अपने आप से तो Presidents रूल लगाते नहीं है। प्रेसिडेंट Presidents रूल कब लगाते हैं? जब उन्हें काउंसिल ऑफ मिनिस्टर की तरफ से एडवाइस किया जाता है। आर्टिकल 74 क्लोज 2 कहता है कि प्रेसिडेंट को जो काउंसिल ऑफ मिनिस्टर ने एडवाइस दी है, जो सलाह दी है, जिसके बेसिस पर प्रेसिडेंट ने एक्शन लिया, वो एडवाइस क्या थी वो कोर्ट में नहीं पूछा जा सकता। ये कंटेंशन दी गई थी किससे, किसने? सरकार की तरफ से। क्या कहता है 74 clause 2 of the Indian Constitution states that the advice of the Council of Ministers shall never be asked to be revealed. अब सरकार की तरफ से ये कंटेंशन थी कि भाई देखो, प्रेसिडेंट रूल जो है प्रेसिडेंट अपनी मर्जी से थोड़ी ना लगाते हैं, हम पार्लियामेंट्री फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट में रहते हैं जहां पे प्रेसिडेंट जो है वो किसकी एडवाइस पे काम करता है, वो elected government that is prime minister and his council of ministers की एडवाइस पे काम करते हैं। तो ऐसे में जो एडवाइस इन्होंने दी है, यानी कि काउंसिल ऑफ मिनिस्टर और प्राइम मिनिस्टर ने जो एडवाइस दी किसको, प्रेसिडेंट को, जिसकी बेसिस पर उन्होंने प्रेसिडेंट रूल लगाया, वो नहीं पूछी जा सकती। और उस वो कहां लिखा हुआ है, 74 क्लॉज 2 में लिखा हुआ है। ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट ने कहा ठीक है, बिल्कुल ठीक है, हम नहीं पूछ रहे कि एडवाइस क्या दी, बट हमारे पास ये अधिकार जरूर है कि हम वो मटेरियल पूछ सकते हैं कि भाई किस मटेरियल के बेसिस पे तुमने ये एडवाइस दी। अगर काउंसिल ऑफ मिनिस्टर ने ये कह दिया प्रेसिडेंट को कि भाई इस स्टेट में आप प्रेसिडेंट रूल लगा दो, हमें तुम्हारी एडवाइस से मतलब ही नहीं है, हमें बस वो मटेरियल दिखा दो जिसके बेसिस पर तुमने ये एडवाइस दी है। तुमने कहा कि भाई इस स्टेट में क्योंकि कॉन्स्टिट्यूशन के हिसाब से स्टेट गवर्नमेंट नहीं काम कर रही थी इसलिए हमने प्रेसिडेंट रूल लगा दिया। कौन सा मटेरियल है, कौन से ऐसे सबूत है, कौन से ऐसे फैक्ट हैं जिसके बेसिस पे तुमने ये कह दिया कि वो स्टेट में स्टेट जो है कॉन्स्टिट्यूशन के हिसाब से नहीं चल रही थी, वो मटेरियल हम जरूर पूछ सकते हैं। और वही बात यहां पर कही, बट कहता जी although we can not ask about the advice, हम एडवाइस के बारे में तो नहीं पूछ सकते, but at the same time The court cannot can call the material on the basis of which such decision has been taken as the material behind the satisfaction of the president as required under article 356 is not barred. यानी कि वो मटेरियल पे तो कोई बार नहीं लगा ना। आर्टिकल 350, ये जो आप 74 की बात कर रहे हो, 74 क्लॉज 2 में जो बार लगा है वो है कि भाई एडवाइस क्या दी काउंसिल ऑफ मिनिस्टर ने, उसको नहीं पूछ सकते, लेकिन मटेरियल तो हम पूछेंगे भाई। ऑलराइट, सो यही जो है ना, ये ये एक पॉइंट है जिसके ऊपर क्लैरिफिकेशन आने के बाद बहुत सारी चीजें बदली हैं। इससे पहले आप पूछोगे कि भाई इससे पहले भी तो ऑनरेबल हाई कोर्ट्स के पास ये मामले जाते होंगे जहां पर ये रिट लगा दी या जहां पर प्रेसिडेंट रूल लगा दिया, प्रेसिडेंट रूल के खिलाफ हाई कोर्ट्स में मामले नहीं जाते थे? बिल्कुल जाते थे। इनफैक्ट s.R. Bommai भी जो हैं, वो भी मिस्टर s.R. Bommai भी जो हैं कर्नाटका हाई कोर्ट के सामने गए थे, अपनी रिट पिटीशन उन्होंने लगाई थी कि भाई हमारी गवर्नमेंट गिरा दी। लेकिन तब हाई कोर्ट्स क्या कर रहे थे? हाई कोर्ट्स जो इंटरप्रेट कर रहे थे आर्टिकल 74 क्लॉज 2 को, वो बहुत ही लिटरल इंटरप्रिटेशन दे रहे थे वो, और वो वहीं तक रुक रहे थे। किस कहां तक? The judgments were based on the exemption clause provided under article 74 clause 2। बस वो यहां तक ही कर रहे थे। वो कहते थे कि भाई एडवाइस क्या दी हम पता नहीं कर सकते, इसलिए जो एडवाइस दे दी प्रेसिडेंट को काउंसिल ऑफ मिनिस्टर ने, हमें नहीं पता, हमारे पास वो पावर ही नहीं है कि हम उस एडवाइस को पता करें, इसलिए कभी हमें देखने को नहीं मिला कि किसी हाई कोर्ट ने यहाँ पर जो प्रेसिडेंट्स रूल लगाया है उसे हटाया हो। ऑलराइट, सो ये एक बहुत बड़ा यहाँ पर हमें चेंज देखने को मिलता है जो s.R. Bommai में आया। दूसरी बात कहता है जी president by himself can only temporarily suspend the legislative assembly. देखो दो चीजें यहां पे समझनी जरूरी है। पहली बात तो ये कि प्रेसिडेंट जो है वो लेजिस्लेटिव असेंबली, क्या है लेजिस्लेटिव असेंबली? जो लेजिस्लेचर है, जो विधायिका है, विधानसभा, उसको टेम्परेरीली सस्पेंड कर सकते हैं। उसके बाद हमने क्या कहा था कि भाई प्रेसिडेंट ने प्रोक्लेमेशन पास की, प्रोक्लेमेशन पास करते ही क्या कर दिया, प्रेसिडेंट्स रूल लगा दिया। अब इस प्रेसिडेंट रूल में दो चीजें हो सकती हैं, एक तो स्टेट गवर्नमेंट जो है एग्जीक्यूटिव है उसकी पावर खुद लेकर गवर्नर को दे दी कि भाई तुम संभालो। दूसरा क्या है कि जो वहां के लेजिस्लेटिव असेंबली है, यानी कि जो वहां के एमएलए हैं, जो वहां के कानून बनाने वाले हैं, उनकी लेजिस्लेचर को पहले क्या होता था, प्रेसिडेंट डिसॉल्व कर देते थे, अपने आप से डिसॉल्व कर देते थे। यहां पर सुप्रीम कोर्ट ने कहा नहीं, आप आर्टिकल 356 में दिया गया प्रोसेस पढ़ो। क्या है प्रोसेस, दोबारा देखो, हम देख लेते हैं दोबारा। आर्टिकल 356 में जो प्रोसेस है ना, उसमें कहा गया है कि प्रेसिडेंट वो प्रोक्लेमेशन को कहां भेजेंगे, दोनों हाउसेस के सामने भेजेंगे, और दोनों हाउसेस ने दो महीने के अंदर अंदर उस प्रोक्लेमेशन के ऊपर अपनी सहमति जतानी है।
सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि भाई जब ये हाउसेज अपनी सहमति जता देंगे उसके बाद अगर यहां पर हो सके तो यहां पर जो है हाउस को डिसॉल्व किया जा सकता है, लेकिन प्रेसिडेंट अपने आप से हाउस को डिसॉल्व नहीं करेंगे, वो सिर्फ सस्पेंड करेंगे। क्या कहा? द प्रेसिडेंट क्या कहता है जी, the article 356 clause 1 sub clause C gives the president the power to temporarily suspend the legislative assembly of a state and not to dissolve it. The dissolution of assembly comes only after the majority approval of the both the houses of the parliament. यानी कि जब तक उस रिजोल्यूशन, जब तक वो प्रोक्लेमेशन को दोनों हाउसेज ऑफ द पार्लियामेंट ने पारित नहीं कर दिया, उसे पास नहीं कर दिया, तब तक प्रेसिडेंट के पास ये पावर नहीं है कि वो लेजिस्लेटिव असेंबली को डिसॉल्व कर दे। हाँ, डिसॉल्व नहीं कर सकते, वो अपने आप से क्या कर सकते हैं, टेम्परेरीली सस्पेंड जरूर कर सकते हैं, which is enshrined under Article 356 clause 3 of the Indian Constitution. तो ये यहां पर एक और बात कही। तीसरी बात आई सरकारिया कमीशन पर। देखिए सरकारिया कमीशन जो है वो सेंटर स्टेट रिलेशंस को कैसे सुधारा जाए उस पर बात की गई थी। उसमें इस कमीशन की जो रिकमेंडेशंस थी वो आज तक सभी रिकमेंडेशंस यहाँ पे आप कह सकते हैं कि उन्होंने यहाँ पे लागू नहीं किया गया। बहुत सारी रिकमेंडेशंस थी, अक्सर एग्जाम्स में पूछ लेते हैं, यूपीएससी जैसे एग्जाम्स में पूछ ही लेते हैं कि भाई सरकारिया कमीशन ने क्या कहा था, बट आज तक वो जो है नहीं हुई लागू। In any case honourable supreme court ने भी अपनी इस जजमेंट में सरकारिया कमीशन की जो रिकमेंडेशंस थी उनके उनका जिक्र किया और उनमें से कुछ बातों को उठाया। क्या क्या बातें हैं चलिए देखते हैं। सबसे पहले तो कोर्ट ने कहा कि भाई जो सरकारिया कमीशन की 1988 की रिपोर्ट थी उसमें holding that the president should first issue warnings to the errant state, कि प्रेसिडेंट जो है अगर वो किसी स्टेट में क्या लगा रहे हैं, Presidents रूल लगा रहे हैं, तो पहले वहां पर वार्निंग इशू करनी चाहिए कि भाई आप कॉन्स्टिट्यूशन के हिसाब से नहीं चल रहे हो, यहां पर प्रेसिडेंट रूल लगाया जा सकता है। कहते हैं जी state which has failed or denied to act as per the provisions of constitution instead of directly increasing exercising his power under article 356 clause 1। इसी के साथ साथ कहा गया that in addition with respect to the cases of no confidence the governor should first invite. अब ऐसा है कि भाई मान लो एक पार्टी है, उसको नो कॉन्फिडेंस मोशन आया उसके खिलाफ, उसको बहुमत नहीं मिला, वो बहुमत साबित नहीं कर पाई। मान लो मेरी पार्टी की सरकार है, मेरी पार्टी के कुछ एमएलए मेरे से नाराज हो गए और मैं वो जाके गवर्नर को कहते हैं जी हम इनके साथ नहीं हैं, इनको हटाओ, ये सरकार हटाओ। मैं गवर्नर के पास गया भागा भागा कि सर नहीं ऐसे मत करो, मुझे अपना कॉन्फिडेंस प्रूव करने का मौका तो दो। गवर्नर ने कहा चलो दिया। मैं गया, मैं असेंबली में नो कॉन्फिडेंस मोशन में हार गया, मतलब मैं अपना कॉन्फिडेंस प्रूव नहीं कर पाया, मैं अपना समर्थन जो है वो प्रूव नहीं कर पाया, जितने मुझे एमएलए का सपोर्ट चाहिए था मैं नहीं प्रूव कर पाया।
ऐसे में इसका मतलब ये नहीं होगा कि सीधा प्रेसिडेंट रूल लगा दिया जाए, इसका मतलब ये है कि गवर्नर को अब दूसरी पार्टीज को भी बुलाना होगा, चांस देना चाहिए कि भाई ये वाली जो पार्टी, ये वाली पार्टी तो नहीं प्रूव कर पाई कॉन्फिडेंस, क्या कोई और पार्टी है जो प्रूव करना चाहती है, कोई और पार्टी है जो कहती है कि भाई हमारे पास इतने एमएलएस का सपोर्ट है कि हम सरकार बना सकें। तो ये भी एक बहुत ज़रूरी चीज़ यहाँ पर कही। कहते हैं जी, in addition with respect to the cases of no confidence the governor should first invite other parties to claim the majority in the house before directly calling upon the president to issue the proclamation of state emergency. तो ये कुछ बातें यहाँ पर कही गई। अब क्योंकि मैंने कहा कि भाई मुद्दा उस समय सेक्युलरिज्म से जुड़ा हुआ भी उठ रहा था, क्योंकि काफ़ी सारी वहाँ पर ऐसी घटनाएं हो चुकी थी 1991 टू के दौरान कि भाई सेक्युलरिज्म क्या वो एक बेसिक स्ट्रक्चर है हमारा या बेसिक स्ट्रक्चर का पार्ट है या नहीं, वो भी एक सवाल उठा था। उस पर ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि बिल्कुल सेक्युलरिज्म जो है वो बेसिक फीचर है, बेसिक फीचर है और भारत का जो कॉन्स्टिट्यूशन है उसका बेसिक स्ट्रक्चर का एक एलिमेंट है। और यहाँ पर कहा गया that secularism जब हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में ऐड किया गया था उसे एक्सप्लिसिट किया, बट इसका मतलब ये नहीं था कि उससे पहले हम सेक्युलर नहीं थे, उससे पहले भी हम सेक्युलर थे और ये हमेशा से इम्प्लिसिट रहा। लेकिन जब हमारे प्रियम्बल में वर्ड सेक्युलर ही ऐड कर दिया गया उसके बाद ये एक्सप्लिसिट हो गया और बेसिक स्ट्रक्चर का पार्ट है। फेडरलिज्म के बारे में भी यहाँ पर ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट ने कहा, क्या क्या कहा चलिए देख लेते हैं। यहाँ कहा गया that the constitution of India is federal in character but with some unitary features since it gives more power to the centre. तो यहाँ पर इस बात को तो रिकॉग्नाइज किया कि भाई हमारा जो कॉन्स्टिट्यूशन है वो फेडरल है, बट फेडरलिज्म क्या with some extra powers to the centre जो कि यूनिटरी पावर्स हैं। ऑलराइट, जैसे कि आर्टिकल 356 itself is an extra power to the centre. इसमें यहां पर कहा कि मान लिया कि हम थोड़ा सा यूनिटरी की तरफ जाते हैं, बट ये चीज भी माननी है कि जो स्टेट्स का स्फीयर है, जो स्टेट्स को पावर मिली हुई है उसमें स्टेट्स सुप्रीम है, वहां पर सेंटर जो है दखल नहीं करेगा। Honourable court also held that federalism is again a basic feature of the Indian constitution, so ये भी बेसिक स्ट्रक्चर का पार्ट है। हेंस इस जजमेंट में क्या डिक्लेरेशन हुई, इसमें जो कर्नाटका और मेघालय में प्रेसिडेंट रूल लगाया गया था उसे अनकॉन्स्टिट्यूशनल कहकर हटा दिया गया। तो ये था s.R. Bommai का पूरा केस। इसमें हमने जो बातें इंपॉर्टेंट हैं एग्जाम के पर्सपेक्टिव से वो डिस्कस की। I hope कि आपको ये जजमेंट पसंद आएगी। आपके इस पे क्या विचार हैं वो भी आप मुझे बताइएगा ज़रूर। एक छोटी सी बात मैं और बता दूं कि s.R. Bommai आने से, s.R. Bommai की जजमेंट आने से एक जो फ़ायदा हुआ वो ये कि जो आर्बिट्रेरीली किसी भी स्टेट में प्रेसिडेंट रूल लगा दिया जाता था उनकी उस केसेस में कमी आई। But at the same time ये नहीं हुआ कि हर जगह पर प्रेसिडेंट रूल लगना बंद ही हो गया। इनफैक्ट हमने 2019 में भी देखा था, आखिरी बार प्रेसिडेंट रूल जो है महाराष्ट्र में लगा है।
और ये सिचुएशन आगे आप इसको ये नहीं कह सकते कि कभी भी कहीं नहीं लगाया जाएगा, बट हम उम्मीद करते हैं कि ना ही लगाया जाए तो बेहतर है। अगली वीडियो में फिर एक बार मिलेंगे। Till then thank you and have a great day ahead.